नमो नमह प्रियज्छात्रहा भवताम स्वागतम अध्य संस्कृत कक्षायाम अध्य वयम नवम कक्षायाह नवम पाठं पठिश्याम प्यारे बच्चो आप सब का संस्कृत की इस कक्षा में स्वागत है आज हम नवम कक्षा के नवम पाठ को पढ़ेंगे जो पाठ्य पुस्तक शेमुसी से लिया गया है पाठस्य नाम आस्ति सिकता सेतु पाठ का नाम है सिकता सेतु सिकता बालू रेत को कहते हैं बच्चो और सेतु बांध सिकता सेतु बालू रेत से बनाया गया बांध पुल बालू रेत से बनाया गया पुल सिकता सेतु अगच्चन्तु पठामह प्रस्तुतह नाट्यांशह सोमदेव विरचितह कथा सरित सागरह इत्यस्य सप्तमाद्ध्यायो परी आधारितोस्ति प्रस्तुत नाट्यांशह यह जो नाट्यांश है जिसे आज हम पढ़ रहे हैं प्यारे बच्चो यह संस्कित साहित्य की एक रचना जिसका नाम है कथा सरित सागर कथा सरित सागर से लिया गया है और इसके रचनाकार है सोमदेव सोमदेव विरचितह सोमदेव जी के द्वारा रचित कथा सरित सागर से लिया गया यह पाठ है जो कथा सरित सागर के सप्तम अध्यायो परी आधारित अवस्ति सप्तम अध्याय उपरी, अध्याय उपरी, यहां संधी है प्यारे बच्चो, सात्वें अध्याय के उपर आधारित अस्ति, यह भी संधी युक्त पद है, आधारित अस्ति, आधारित ओस्ति, सात्वें अध्याय के उपर आधारित यह पाठ है अस्मिन नाट्यांशे तपसा विद्यांप्राप्तुम् यत्न शीलह कस्चित तपोधत्य नामकह कुमारह चित्रितह अस्ति अस्मिन नाट्यांशे इस नाट्यांश में नाट्य के अंश में नाट्यांश नाट्य का अंश ये जो अंश हम पढ़ रहे हैं इस नाटक के अंश में तपसा विद्याम प्राप्तुम यत्न शीलह तपस्या के द्वारा तपस्या करके विद्याम प्राप्तुम विद्या प्राप्ती की प्रयत्न कोशिश करता हुआ यत्न शीलह यत्नम कुर्वन कोशिश करता हुआ कस्चित किसी तपोधत नामकह कुमारह एक तपोधत नामक कुमार का बालक का चित्रण किया गया है, जो विद्याप्राप्ती के लिए यत्नशील है. तस्य मार्गदर्शन आये पुरुषवेशधारी देवराजा इंद्रह तत्रा आगतवान तस्य उसके किसके तपोधत नामक बालक के, उस तपोधत नामक बालक का मार्गदर्शन करने के लिए, मार्गदर्शन आये उसका रास्ता, उसे रास्ता दिखाने के लिए, उसकी सहेता करने के लिए पुरुषवेशधारी, पुरुष का वेशधारण करके, जिसने इंसान का स्वरूपधारण कर लिया, ऐसा देवराज इंद्र देवताओं का राजा इंद्र तत्र आगतवान वहां आ गया। आगतवान आ गया एक्तावतु प्रत्य का प्रयोग है। उस बालक की सहता करने के लिए वहां पर देवताओं का राजा इंद्र आ गया। तत्र आगत्य देवराजह सिकताभी सेतु निर्मान आर्थम प्रयतते, तत्र आगत्य वहां आकरके देवराजह देवताओं के राजा, क्या करते हैं, सिकताभी बालू से सेतु निर्मान आर्थम पुल बनाने के लिए, सेतु का निर्मान करने के लिए, पुल का निर्मान करने के लिए प्रयतते, प्रयत्न करते हैं, देवताओं के राजाइंद्र वहां आते हैं और वह वहां आकर बालु के द्वारा पुल बनाने का यत्न करते हैं, प्रयत्न करते हैं, आत्मने पद प्रियोग है क्या देख करके देवताओं के राजा इंद्रे जो कार्य कर रहे थे सिकता से सेतु निर्मान का उसे देख करके वह बालक प्रहसन प्रहास करते हुए, उपहास करते हुए, उनका मजाक उड़ाते हुए, प्रहसन कहते हैं मजाक, उनका मजाक उड़ाते हुए वदती कहता है, किम वदती क्या कहता है, किम अर्थम भो, बालुका भी जलबंधम निर्मासी, तपोधत ने कहा, किम अर्थम भो, किम अर्थम किसलिए, किम अर्थम किसलिए, भो, संबोधन श्रिमान जी अरे आप बालू का भी जलबंधम निर्मासी बालू से पानी को रोकने का बांध बना रहे हैं कैसे क्यों आप ऐसा कर रहे हैं कि मर्थम भो बालू का भी जलबंधम निर्मासी आप श्रिमान जी बालू से पुल या बांध कैसे बना रहे हैं ततो देवराजह प्रतिवक्ति ये वचधातु का प्रियोग है बच्चो प्रतिवक्ति प्रतिवक्ति उत्तर देता है ततो देवराजह प्रतिवक्ति ततो ये भी संधियुक्तपद है विसर्ग संधि है ततह उसके पस्चात देवराजह प्रतिवक्ति देवताओं के इंद्र उसको प्रत्युत्तर देते हैं, जवाब देते हैं, क्या कहते हैं, यद यद अध्ययनं श्रवणं पठनम बिना, यदीत्वं विद्यां प्राप्तुम शक्नों सी, तदा अहम अपी बालुका भी सेतु निर्मानं कर्तुम शक्नों मी। देवराज इंद्र कहते हैं, प्रतिवक्ति यद उत्तर देते हैं, कि यद की, यद अध्ययनं श्रवणं पठनम बिना, अगर अध्ययन याने पढ़ना, श्रवणं गुरु के मुख से सुनना, और फिर पठन उसको पढ़ना, याने बिना पढ़े, बिना गुरु मुख से सु और बिना उसका भ्यास किये यदित्वम विद्यां प्राप्तुम शक्नों सी तपो दत्ते यदित्वम अगर तुम विद्यां प्राप्तुम शक्नों सी विद्या प्राप्त कर सकते हो यदि तदा अहम अपी बालु का भी सेतो निर्मानम कर तुम शक्नों में तो मैं भी अहम यदि तुम गुरु मुख से सुने बिना, पढ़े बिना, अध्यन किये बिना, अगर पढ़ाई पूरी कर सकते हो, विद्याप्राप्त कर सकते हो, तब मैं भी बालु से सेतु निर्मानम कर तुम शक्नौमी, पुल बना सकता हूं। देवराजस से अभिप्रायम ज्यात्वा, देवराज के अभिप्राय को, याने देवराज जो कुछ कह रहे थे, उसके भाव को ज्यात्वा यने जान करके, क्त्वाप्रत्य का प्रियोग है बच्चो, ज्याधातू क्त्वाप्रत्य जान करके, देवराज के अभिप्राय को ज करके तपोधत्त विद्या प्राप्ति कामह गुरुकुलम गतवान तपोधत्त विद्या प्राप्ति कामह विद्या की प्राप्ति की कामना से याने अपने विद्या को प्राप्त करने की इच्छा वाला हो करके गुरुकुलम गतवान गुरुकुल को चले गए प्रियच्छा अत्रह अयम पाठस्य परिचयह ये पाठ का परिचय था अत्रएकह बालकह अस्तितपोधत्तह स परिश्रमम न कृत्वा गुरुह समीपम न गत्वा केवलम तपह एवत तप्तवा विद्यां प्राप्तुम यतते उसको इस प्रकार जान करके देवताओं के राजा इंद्र उसके समीप आते हैं और आकरके उसे यह समझाना चाहते हैं एतत ज्यापईतु मिच्छति यत यथा सिकता भी सेतु बंधह संभवनास्ति संभवम नास्ति तथा इव बिना परिश्रमेन बिना गुरुमुखात शृत्वा अध्यनमपी संभवम नास्ति अधुना अस्माकम पाठ्यांश प्रारभते अब हमारा आज का पाठ्यांश शुरू होता है प्यारे बच्चो तपोदत्तह अहमस्मी तपोदत्तह बाल्ले पित्री चरणई क्लेश्यमानोपी विद्याम नाधितवानस्मी तस्मात सर्वई कुटुम्भुभी मित्रई ज्याति जनेश्च गरहितो अभवम तपोदत्तह वदती तपोदत कहता है अहमस्मी तपोदत्तह मैं तपोदत्त हूँ अस्मी हूँ अहम मैं मैं तपोदत्त हूँ उसका नाम है तपोदत्त बाल्ले पित्री चरणई क्लेश्य मानोपी बाले बच्चपन में बालक समय बच्चपन के समय पित्री चर्णई पिताजी के द्वारा सम्मानित व्यक्ति के लिए इस तरह का प्रियोग संस्कृत में होता है प्यारे वच्चो मात्री चर्ण या पित्री चर्ण तो बच्चपन में पिताजी के द्वारा क्लेश् या तब भी कलेश्य मानों अपी कहे जाने पर, प्रताडित किये जाने पर भी विद्याम ना अधितवान अस्मी, अहम विद्याम ना प्राप्तवान, मैंने विद्या अध्यन नहीं किया, ना अधितवान, नहीं अध्यन किया, अस्मी हूं, मैंने विद्या प्राप्त नहीं क तस्मात सर्वई कुटुम्बी भी इसलिए सर्वई सभी कुटुम्बी भी जो मेरे कुटुम्ब के परिवार के लोग थे, उनके द्वारा ये तृतिया विवक्ती का प्रियोग चल रहा है प्यारे बच्चों, कुटुम्बी भी और मित्रही, ज्याती जनई, ये सब तृतिय विवक्ति का प्रियोग है, इसलिए सभी कुटुम्ब के लोगों के द्वारा, परिवार के लोगों के द्वारा, मित्रई, मित्रों के द्वारा, ज्याती जनेश्च और जो मेरे परीचित लोग हैं, ज्याती जन कहते हैं, जो हमारे परीचित हैं, बंधु बांधव है, उन इसलिए अपने कुटुम्ब के लोगों के द्वारा, मित्रों के द्वारा और जो जानने वाले लोग हैं, उन सब के द्वारा निंदित हुआ हूँ, क्योंकि मैंने पिता जी के दबाव देने पर भी अध्यन नहीं किया बच्पन. उर्ध्वम निश्वस्य, उर्ध्वम उपरी द्रिष्ट्वा, उर्ध्वम का आर्थ है उपर देख करके, निश्वस्य स्वास छोड़ते हुए, जैसे जिसको हम हिंदी में कहते हैं गहरा सांस छोड़ते हुए, उर्ध्वम निश्वस्य पस्चाताप के नजरिये से, पच् करके निश्वास छोड़ते हुए। हा विधे किमिधम्मयाकृतम किद्रिशी दुरबुद्धि आसे तदा एतद अपी नचिंतितम यत। हा विधे। विधी कहते हैं भाग्य को। विधी कहते हैं भगवान को भी, दोनों के लिए प्रियोग होता है। हा विधे है भाग्य अपने आपको कहता है किम इदम माया कृतम ये मैंने क्या किया किद्रिशी दूरबुधी आसित कैसी किद्रिशी कैसी दुर बुद्धी किसी खराब हो गई थी तदा उस समय अपने आप से कह रहा है गहरा सांश चोड़ करके कि मेरे भागी को क्या हो गया मेरी बुद्धी उस समय कैसी हो गई थी एतद अपी न चिंतितम एतद अपी इसको भी न चिंतितम मैंने विचार नहीं किया, मैंने इसका भी विचार नहीं किया। आगे कहते है, ए तद अप्पी न चिंतितम यत, यह भी नहीं सोचा की। अब एक श्लोक है अधुनाएक श्लोक हस्ती पूर्वम अहम श्लोकम पठामे श्लोकस्य पुनह अर्थस्य वयम अनुशीलनम करिश्यामा। मैं श्लोक पढ़ता हूँ फिर उस श्लोक के अर्थ को हम यहाँ पर स्पस्ट करेंगे। बहुत अच्छा श्लोक है प्यारे बच्चों कहता है परीधानेही अलंकारेही भूशितह अपि नाशोभते। नरह नीर्मणी भोगीव सभायम यदी वाग्रिहे। कहते हैं कि नरह मनुष्य अन्वय देखें प्यारे बच्चों संस्कृत की एक परमपरा है। जब भी हम श्लोक पढ़ते हैं सबसे पहले श्लोक पढ़ने के बाद हम उसको विभक्ति क्रम में लगाते हैं। जब विभक्ति क्रम में लगा लेते हैं उसको कहते हैं अन्वय। एक बार श्लोक का अन्वय हो जाए, तो फिर जैसे हम कहानी या जैसे हम गद्य पढ़ते हैं, उस तरह से श्लोक का अर्थ हमारे सामने स्पस्ट हो जाता है, तो आईए इस श्लोक का अब हम अन्वय देखते हैं, सबसे पहले नरह, परीधानई, अलंकारई, भूशितहापी, विद्याम बिना नशोभते, कुत्र नशोभते, सभायाम, यदी, वाग्रिहे, कथम नशोभते, नीर्मणी भोगी इवा, परीधानई, बहुत सुन्दर वस्त्रों को कहते हैं, परीधान, जैसे राजसी परीधान हिंदी में कहते हैं, जो बड़े लोग पहनते हैं, सुन्दर वस्त्र, कोशे वस्त्र, परिधाने बहुत सुन्दर वस्त्रों के द्वारा, अलंकारई, उपर से आभूषणों के द्वारा, भूशितह पी, सुशोभित भी, मनुष्य यदि बहुत सुन्दर परिधान और अलंकारों से सुशोभित है फिर भी, सवह सभायाम, सभामे, विद्वानों की सभामे, यदि ग्रिहेवा, या फिर घर में हो, न शोवते, शोभा नहीं देता, कब विद्ध्याम बिना, यदि विद्ध्या से हीन मनुष्य बहुत सुन्दर परिधान पहन कर, उपर अलंकारों को धारण करे, फिर भी वह सुशोभित नहीं होता, कैसे शुशोभित नहीं होता है, यहां उधारण दिया प्यारे बच्चो, नीर्मणी भोगी व, भोगी संस्कृत में कहते हैं साप को, जैसे कोब्रा साप है, या जो भी साप जहरीला होता है, उसके लिए भोगी प्रयोग होता है, नीर्मणी भोगी व, जैसे मणी से हीन साप शोभा नहीं देता, साप के मस्तक पर उसके मणी नहो तो वह सोभित नहीं होता, उसका महत्व कम हो जाता है, ऐसे ही कहते हैं, यदी नरह, परिधाने अलंकारे भुशित हापी, विद्याही नह, तदा सभायाम अथवा ग्रिहे नाशोभते निर्मणी भोगी व, अथवा निर्मणी भोगी व, नाशोभते, जैसे मनी से ही निर प्रियोग होता है रहित के अर्थ में, जैसे निर जल, जल से रहित, निर जन, जन से रहित, निर उपसर्ग का प्रियोग होता है, तो जैसे मनी से रहित साप शोभा नहीं देता है, ऐसे ही मनुष्य यदि परिधान पहने, अलंकृत भी हो, लेकिन वहे विद्या से हीन हो, तब वहे न तो सभा में शोभा देता है, और नहीं ग्रिहे घर में शोभा देता है। कीन्चित के सवलप थोड़ा सा विम्रिश्य विमर्श करके विचार करके, थोड़ा सा सोचता है तपोधत इस वाक्ये को इस शलोक को पढ़ने के बाद कुछ समय के लिए तपोधत सोचता है, विमर्श करता है। भवतू किमेतेन दिवसे मार्ग भ्रानतह संध्याम यावद यदि ग्रिहम उपेती तदपि वरम नासव भ्रानतो मन्यते अतोहम इदानिम तपस्चर्यया विद्याम वाप्तुम प्रवित्तोस्मे भवतू किमेतेन विचार करके विमर्ष जब करता है उसके बाद कहता है ठीक है अपने आपको संतुस्ट करने के लिए कहता है जैसे हम सोच रहे हो और फिर कोई निश्चे करके कहते है ठीक है तथा इवा भवतू इती प्रियोग होता है भवतू का वो कहता है ठीक है किमेतेन इससे क्या? दिवसे मार्ग भ्रांतह, दिवस में, दिन में मार्ग भ्रांतह, मार्ग भठका हुआ, भ्रांतह कहते हैं भठका हुआ, दिन में यदि कोई रास्ता भठक गया हो, संध्याम यावत, शाम तके, संध्या तक, सायंकाल तके, यदि ग्रिहम उपेती, यदि घर उप प्रापनोती आ जाता है, पहुंच जाता है, तद अपी वरम वह भी अच्छा है, बच्चों हिंदी काये के प्रियोग है, सुबह का भटका शाम को घर लोटाए, उसी तरह का ये प्रियोग है, कहते दिवसे मार्ग भ्रांतह, दिन में रास्ता भूला हुआ, संध्याम यावत शाम तक यदि ग्रिहम उपेती, अगर घर वापिस लोटाता है, तद अपी वरम, तत अपी, वह भी वरम, वरम केते हैं श्रेश्ट, वह भी बहुत अच्छा है, अगर आप रस्ता भटक गए हैं सुबह, दिन में, और शाम तक आप भी घर वापिस लोटाए, तद अपी व गया, कहते हैं नासव भ्रांतह मनन्यते, उसको भटका हुआ नहीं माना जाता, अतोहम इदानिम तपस्चर यया विद्याम अवाप्तुम, प्रवर्टो स्मि, अतह इसलिए, अहम मैं, इदानिम अब तपस्चर यया, तपस्या के द्वारा, विद्याम अवाप्तुम, अध्या अध्यान के लिए प्रवृत्यास में लग गया हूं, तैयार हो गया हूं। तपोदत कहता है, अरे कहां से यह है, कुतह कहते हैं कहां से, कलोल उच्छलन ध्वनी, जो नदी में बहती हुई लहर है, उसको कहते हैं कलोल, उसके उच्छलन, उसके उच्छलने की ध्वनी, अरे यह बहती हुई नदी के लहर के उच्छलने की ध्वनी कहां से आ रही है। महामच्यो मकरोवा भवेत, कोई महामच्य है, बहुत भारी, महामच्य, बड़ी मच्छली, मकरोवा भवेत, या मकर है, मगर मच्छ है, पश्यामी तावत, तो मैं देखता हूँ, पश्यामी तावत, अहम तत पश्यामी, मैं उसे देखता हूँ. प्रियव बच्चो ये इस पाठ का हमारा प्रथम अंश है तपोधत्तह बाले विद्याम न अधितवान परम स पस्चाताप मगनास्ति उनस्च स विद्याम प्राप्तुम यतते तपह कर्तुम चैच्छति एतावत परियंतम अस्माभी पठितम यहां तक हमने प्यारे बच्चो पढ़ा कि वह फिर से विद्याप्राप्त करने के लिए तप करने को ततपर हो रहा है अग्रिमम भागम पुनह पठिश्यामह भवंतह इस पाठ को अब तक जो हमने पढ़ा उसको आवरित कीजिए उसे बार-बार पढ़िये भाषा बहुत सरल और प्रांजल भाषा है बहुत सुंदर प्रियोग है और प्रेर्णा प्रद कथा है आशा है आपको यह उत्तम तया समझ में आ गया होगा धन्नवा प्यारे बच्चो